गूगल ने इंडिया में आज अपना UPI Payment एप गूगल तेज लाँच कर दिया है तो आज किस वेड़ो में हम जानेंगे कि कैसे आप अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर सकते हैं गूगल तेज और कैसे इसे इस्तमाल करना है लेकिन फ्रेंड्स वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्स्राइब कर लीजिए सो फ्रेंट सबसे पहले Google तेज को इंस्टॉल करने के लिए अपने मुबाइल में आपको प्ले स्टॉर पर जाना है तो जैसे ही आप प्ले स्टॉर पर जाएंगे तो आपको सर्च बार में यहाँ पर Google तेज टाइप कर देना है उसके बाद में जो मैं एप आपको बताऊंगा आपको वो ही एप इंस्टॉल करना है तो देखिए यहाँ पर आपको Google तेज टाइप करने के बाद में आपको नीचे की तरफ जो है यह वाला एप दिखाई देगा तो करीबन यह 7 MB का आपका एप है यहाँ पर इसके कुछ फीचर्स दिखाए गए हैं तो वो फीचर्स आप देख सकते हैं यहाँ पर की एक बैंक से दूसरे एप बैंक में आप अपनी मनी ट्रांसफर कर सकते हैं और आपका जो यह रिलीज हुआ है 17th of September 2017 को रिलीज हुआ ह अगर यहाँ पर दिखाए जाए इसके जो फीचर्स है वो मैं आपको दिखा दे तो पे डारेक्टली फ्रॉम यूर अकाउंट और अपने फ्रेंड्स को भी आप पे कर सकते हैं और अपने नियरभाई जो सौप है उन पे भी आप पे कर सकते हैं और यहाँ जो इसका जो आपको बैंक में रजिस्ट्र मोबाई नंबर हो उसके बाद आपके पास एक OTP आने के बाद में आपको अपने मोबाईल में यह जो एप है इस पर एक लोग लगाना या तो आपका जो स्क्रीन पैटर्ने उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं या आप नया पिन भी आप आप Google Pin का ही इस्तमाल करें तो मैं यहाँ पर Google Pin लगाने जा रहा हूँ तो friends जैसा कि आपको पता होगा यहाँ पर जो है तेज सिल्ड इस्तमाल किया गया protection के लिए तो अब आपको जैसे ही मैं पिन यहाँ पर लगाँगा तो वो दिखाई नहीं देगा यानि कि screen recorder भी आपका यहाँ पर record नहीं कर पाएगा कि किस टाइप का pin आपने लगाया है और कितने आपका pin है इसके बाद में आपका Google तेज एप अपने आप open हो जाएगा pin के बाद में और यहाँ पर देखिए reward और offer आपको दिखाई दे रहे हैं अगर यहाँ pay पर किलिक करेंगे तो आप pay और receive का option आपके पास आ जाएगा उपर की तरफ आप drag करके pay कर सकते हैं और नीची की तरफ drag करके आप अपना payment receive कर सकते हैं बिल्कुल one tap यहाँ पर दिया गया one tap payment आप कर सकते हैं तो फ्रेंस payment अभी हम नहीं करेंगे सबसे पहले आपको अपना यहाँ पर bank detail फिल करना को उपर की तरफ आप देख सकते हैं add bank account आ रहा है तो जिस भी bank में आपका account है वो information आपको यहाँ पर डाल लिए तो जिस bank में आपका account होगा वो आप select कर लेंगे आपका जो account number वो आपको दिखाई दे जाएगा तो मेरा bank account यहाँ पर दिखा दिएगा है आप देख सकते है sbi का जो मेरा account है वो दिखा दिएगा है उसके बाद आपको जो अपना upi pin है वो enter करना है अगर आपके पास upi pin नहीं है तो पहली बार में आप अपना upi pin generate कर लेंगे कोई भी यहाँ पर आपका six digit का upi pin होता है वो आप generate कर लेंगे तो फ्रेंज उसके बाद में आपका जो pin है वो verify होगा और अगर आपका pin सही है और आपके account detail सही है तो आपका जो google tage app है वो बिलकुल अब यहाँ से fully install हो गया अपने mobile में और आप अपने payment receive और send कर सकते हैं तो इस तरह से आप google tage को अपने mobile में install करके उसका use कर सकते हैं साथ ही यहाँ पर offer चल रहा है अगर आप first payment करते हैं तो 51 रुपीज का cashback मिल रहा है और per week आपको 1000 रुपीज का price भी मिलने वाला है सो फ्रेंच आज के इस वीडियो में इतना है प्लीज इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करें चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए